इस दुनिया में कुछ चीज़ें ऐसी है जो हम इंडियन्स को इमीडियटली युनाइट कर देती है जैसे किशोर रफी के गाने, त्योहारों में मिलने वाली छुट्टियां, मोदी जी की आठ बजे वाली स्पीच और इन सब से भी आगे इंडिया पाकिस्तान के मैचेज वैसे देखा जाए तो अब हम अपने पड़ोसी पाकिस्तान से उतना ही खिलते हैं, जितने इंटरनेशनल मैचेज वो खुद अपने देश में खिलते हैं लेकिन जब जब ICC इवेंट्स की बारी आती है, एन इंडिया पाकिस्तान इंकाउंटर इस बाइफार बिगिस्ट फिक्स्चर इन टौर्नमेंट और अपकमिंग T20 World Cup में भी ICC ने 24th October को इंडिया पाकिस्तान को मैदान में उतार कर अपनी और ब्रोड़कास्टर्स की तीजोरी भरने की पूरी प्लैनिंग कर ली है Will it be fair to term India-Pakistan a rivalry in the T20 World Cup? I mean, when one team is leading the head-to-head 5-0, it should be known as a one-sided rivalry. Matlab 50 over World Cup ki taro, World T20 में भी अभी तक, India के आगे पाकिस्तान का खाता नहीं कुला है. Chalo, कोई नहीं, let's rewind the cassette and trace the roots of this one-sided rivalry. Which are dated way back to 2007 in the first edition of the T20 World Cup in South Africa. Really a match to remember. Durban में एक low-scoring game जिसमें उत्थपा और दोनी की बैटिंग ने पहुचाया इंडिया को 141 तक. पाकिस्तान के नए हीरो मिजबा उलग की फाइटिंग हाफ सेंचुरी ने पाकिस्तान की स्कोर को कर दिया equal और मैच भूया टाई. उस समय के रूल्स के अकॉर्डिंग हुआ एक बोल आउट जिसमें इंडिया ने पाकिस्तान को 3-0 से धो दिया और बनी बोल आउट से जीतने वाली पहली टीम. Head-to-head count 1-0 शायद एक इंडिया पाकिस्तान धमाके से 2007 के T20 World Cup का मन नहीं भरा और दोनों टीम्स को वापस लाकर खड़ा कर दिया ग्रैंड फिनाले में. Final था जोवानसबर्ग में एक ऐसा ग्राउंड जो चौको चौको के लिए मशूर है और जहां डिफेंड करना है मुश्किल. ऐसे ग्राउट पर इंडिया ने पहले बैटिंग करते हुए गौतम गंबीर की फाइटिंग इनिंग्स की हेल्प से बनाए 157. इर्फान पठान के तीन विकेट्स ने पाकिस्तान के चेस को वेंटिलेटर पर डाल दिया लेकिन वापस आये मिस्बा. इस बार भी अपनी इनिंग से ला दिया मैच को पाकिस्तान के पलने में. लेकिन वन मास्टर स्ट्रोक बाइमेस धोनी एंड वन मिस्ट्रोक बाइमिस्बा विच मेंट इन्फरगेटबल सीन्स एन अन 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 फरगेटबल वर्ल्टी 20 विन. 2007 वर्ल्टी 20 फाइनल की दुखदाय याद को मिटाने के लिए पाकिस्तान को पांच साल का इंतिसार करना पड़ा और 2012 के वर्ल्टी 20 एडिशन में एक बार फिर उनकी टक्कर हुई इंडिया से. इस बार मैदान था कोलोंगो का जहां कपतान मौहमद हफीस ने टॉस जीत कर बैटिंग लीग. लेकिन इंडिया की बोलिंग ने उनके बल्ले बाजों की पूरी फिलकी लीग. पाकिस्तान पुरे 20 ओवर भी नहीं खेल पाए और स्कोर बना सिर्फ 128 जो मानो जीकु कोली ने यही हो रहा था. यही लट को छुडाने का पाकिस्तान की कपतान डॉक्टर मौहमद हफीस ने फिर एक बार इलाज करना चाहा. इस बार था वर्ल्ट T20 एंडिशन 2014 और मैदान था ठाका का. जैसे कि अकसर हमने पिछले 10-12 साल में देखा है, पाकिस्तान की बैटिंग जिप उसके पैकेट की तरह धोका देती है. इंडियन स्पिनर्स ने उनको जकड के रखा और स्कोर बना सिर्फ 130 का, जो कोली राइना ने अंताक्षरी खेलते-खेलते चेज कर लिया. 2016, ICC World T20, Eden Gardens, Kolkata. यही हुआ था इस टॉर्नमेंट का आखरी इंडिया-पाकिस्तान मुकाबला. इंडिया में टॉर्नमेंट, इंडिया-पाकिस्तान का मैच. इससे बहतर क्या हो सकता है भला? Forever Young शाइद अफरीदी थे पाकिस्तान के कपतान और उनकी ही टीम कर रही थी पहली बैटिंग. बारिश के कारण मैच हो गया था 18 ओवर का और रन बनाना हो गया था मुश्किल. जैसे दैसे पाकिस्तान ने 118 रन बनाए और अब बारी थी इंडिया की. पाकिस्तान पेसर्स इंडियन टॉप ओडर को खोल कर रख दिया. इच सीम कि इस बार तो आ गया पाकिस्तान का मौका. पर कोली एक बार फिर बने पाकिस्तान के क्रिप्टनाइट और एक लाजवाब हाफ सेंचुरी की मदद से चिताया इंडिया को ये मैच. बस पांच साल से ज्यादा हो गए है इस बात को. ना इंडिया को इस आँखने को बहतर करने का मौका मिला, ना पाकिस्तान को ये डूबियस रेकॉर्ड मिटाने का चांस. लेकिन अब कुछ ही दिनों में ये कसर पूरी होगी, जब 24 अक्टोबर को दोनों टीम्स की टकर इंडियन तीम in the UAE, so don't be surprised if the rivalry report card reads 6-0 very soon. Stay healthy, stay safe and stay tuned to Sportskeeda.